हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने परिवार में स्वागत है। आपके लिए जो प्यारा Catch the Math आपका चलता है, 11 बजे चलता था बेचारा, लेकिन उसको 3 बजे ला गए, लेकिन क्वालिटी तो नहीं बदली है। रीस्टार्ट अगेन एंड दम से हम करने वाले हैं Catch the Math की शुरुआत। और आप लोगों के लिए मतलब कह सकते हैं कि एक इंडिया का बेस्ट प्रैक्टिस सेशन, ना केवल रेलवे के लिए, आपके हर एग्जाम में ये काम आता है और आपके हर एग्जाम में इनसे क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आप सभी का तहे दिल से स्वागत है और आप सभी के प्यारे से परिवार में जुड़ने के लिए आप सभी का तहे दिल से आभार भी है। मजा आ रहा है ना पढ़ने में? एक अब नया सा एक ठहराव मिला है, जो भटक रहे थे आप, अब राह मिली ना आपको, अब चालू कर दिया है तो जीतना भी हमें ही है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आपका एक्सप्रेस बैच सुबह चलता है मॉर्निंग में, जहां हम टॉपिक वाइज आपको पढ़ा रहे हैं। आपके लिए रणनीति भी पूरी एक्सप्रेस बैच की क्लियर है। परसेंटेज का पार्ट 2 कल आपका होगा, वही 11 बजे होगा। साथ के साथ सुबह 9 बजे हरीश भैया आपके लिए लेकर आएंगे हरीश एक्सप्रेस, आकाश सर आपके लिए आकाश एक्सप्रेस, साहिल एक्सप्रेस 11 बजे। साइंस की क्लास, रीजनिंग की क्लास, मैथ्स की क्लास 9 10 11 बजा देंगे सबके 12। चलिए, आपके लिए जो इंडिया की बेस्ट प्रैक्टिस है, जो आपका ये तैयारी फुल मार्क्स की है, एग्जाम वाली फीलिंग देने के लिए आपका ये Catch the Math चल रहा है 3 बजे, कैच द रीजनिंग चलेगा शाम को 6 बजे और कैच द साइंस चलेगा रात को 10 बजे। तो तैयार रहिए यार, मस्ती से पढ़ाई करिए, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि जब तक Sahil Sir हैं तो टेंशन लेंगे नहीं, दे देंगे आपको। ठीक है, Maths by Sahil Sir, ये आपका आ, ठीक है, ये आपका टेलीग्राम चैनल है और quick tricks by sahil sir official, इन दोनों पर पीडीएफ आपको मिल जाती है। सुबह वाले सेशंस की भी डल गई है, अब इनकी भी डल जाएगी। ठीक है, 1 मिलियन की फैमिली होने पर आपके लिए तोहफा दिया था, जो आपका मेरा जो मैथ फाउंडेशन बैच है, केवल आज आज के लिए, आज रात को 12 बजे तक 599 का रहेगा। उसके बाद इसकी प्राइस बढ़ जाएगी। जिसको लेना है, क्योंकि इससे बेहतरीन बैच कुछ भी नहीं है मैथ फाउंडेशन बैच से, तो अपनी एप्लीकेशन से जाकर ले लेना। और अगर आप रीजनिंग का लेना चाहते हो, जी जीएस का लेना चाहते हो, आरआरबी लेना चाहते हो, उसमें भी डिस्काउंट आपको मिल रहा है। जाकर पेड कोर्स में जाना, कोर्स लेना, सेलेक्ट करना, कूपन लगा देना, ऊपर कूपन है और जुड़ जाना। ठीक है, अपने quick tricks by sahil sir application पर। ठीक है, टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो, टेस्ट सीरीज भी रेलवे की मिल जाएगी। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूं, आपका समय शुरू करता हूं अब। आपका समय शुरू हो गया, अब करिए, आपका समय शुरू होता है अब।
अब देखिए आठ सेंटीमीटर ठोस लंबवृत्तीय बेलन का आयतन दे रखा है, इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? देखो बेलन कैसी आकृति होती है सर जी, बेलन एक ऐसी आकृति होती है जिसके अंदर आपका अपना एक आयतन होता है, जैसे कि ये इसकी त्रिज्या हो जाती है, ये इसकी ऊंचाई हो जाती है, तो जो बेलन का आयतन है वो हो जाता है पाई आर स्क्वायर एच, और ये आपने बराबर कर दिया तीन सौ बानवे पाई के, पाई से पाई कट गया, एच की वैल्यू आठ है और ये हो गया थ्री नाइन्टी टू के बराबर, आठ से काटा, आठ चौके बत्तीस, बचे कितने सात, आठ नौ बहत्तर, तो त्रिज्या निकल कर आ गई सेवन। अब आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, वो होता है सर टू पाई आर एच। हम यहाँ जानते हैं कि टू पाई को पाई रहने दो, आर की वैल्यू आपकी सात है और एच की वैल्यू आपकी आठ है, छप्पन दूनी एक सौ बारह पाई आपका आंसर आ गया। जिसका भी आंसर एक सौ बारह पाई आ रहा है वो ठीक है। और आपके जो क्वेश्चन CTM में होते हैं जो होंगे, आप लोगों को काफी मदद मिलेगी आपको एग्जाम निकालने में, ठीक है। चलिएगा आइए अब आते हैं अपन अगले प्रश्न पर। आपके सामने अगला प्रश्न है, काफी इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन है। आपका समय शुरू करता हूं, आराम से इसका जवाब देना और देखना कितने बच्चे इसका सही आंसर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। यूट्यूब की क्लास लेना जरूरी है नहीं, पहले वो जरूरी है, फिर उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको और प्रैक्टिस की जरूरत है तो आप यूट्यूब पे आ सकते हैं, अदरवाइज कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जहां जो फाउंडेशन में पढ़ाया हुआ है वो बहुत कुछ है, मतलब उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना, आप समझे बात को। हाँ, और बस वो मन लगाकर पढ़ाई कर लो बस उसको। तो थ्री प्लस एक्स माइनस इसको सॉल्व करना सर जी, ये पॉइंट थ्री आ रहा है माइनस में, तो nine four minus three zero sixty four point में।
थ्री प्लस एक्स बराबर आपका आ गया चार पॉइंट चौंसठ और एक्स बराबर हो गया सर जी एक पॉइंट चौंसठ, वन पॉइंट सिक्स फोर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूं, देखते हैं कौन आंसर देता है, कौन से कंसेप्ट पर है ये बताते रहना आप कि सर ये इस पे ये कंसेप्ट लगेगा, जिससे कि आप प्रश्न को पढ़कर पहचान पाओ। फिर मैं इसका आपको एक सॉल्यूशन देता हूं अच्छा वाला। देखिए आप सभी विद्यार्थी अच्छा कर रहे हैं। आपने देखा कि सर चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, लेकिन अगर यहाँ अंक लिखे हुए आ जाते हैं तो कॉन्सेप्ट तो एलसीएम का ही रहता है, कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होता, कॉन्सेप्ट एलसीएम का ही रहेगा, चाहे आप बड़ी से बड़ी लिख दो चाहे छोटी से छोटी लिख दो, कॉन्सेप्ट एलसीएम का है क्योंकि यहाँ अंक आ गए। अब सॉल्यूशन की बात अगर हम करें कि यार ऐसी संख्या बता दीजिए बड़ी से बड़ी चार अंकों की जो इन सबसे चली जाए, तो यहाँ एलसीएम लेना अनिवार्य है। तो हमने काटा दो से, दो चौके आठ, दो पंजे दस, दो छिक्की बारह, दो अट्ठे सोलह। फिर हमने काटा दो से, दो दूनी चार, ये आया पाँच, ये आया तीन, ये आया चार। फिर काटा हमने दो से, ये हो गया पाँच, ये हो गया तीन, ये हो गया दो। फिर हमने काटा दो से, फिर ये आया पाँच, तीन और एक। फिर हमने काटा तीन से और पाँच से, पाँच तिया पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ दूनी एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस। यानी कि आपका जो फॉर्मेट बनेगा वो बनेगा एलसीएम दो सौ चालीस गुणा के, एलसीएम इंटू के। ये के है ना, ये डिसाइड करेगा कि आप चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पर पहुंच पा रहे हो या नहीं। चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है? चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है आप बता सकते हो कोई भी बच्चा? सर नाइन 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 नाइन, लेकिन ये 240 का मल्टीपल होना चाहिए। तो आप ऐसा कुछ देखिए, ऑप्शन से अगर करना चाहते हो तो 240 9600 जा रहा है, ये हो सकता है, ये तो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि 24 से नहीं जा रहा ना, इसलिए। अच्छा ये 9840 देखना, जीरो से जीरो गया, चौबीस नौ सौ चौरासी को मैं नौ सौ चौरासी को मैं चौबीस से डिवाइड करता हूँ, तो मैंने काटा छः से काटा चार बार, छः एकम छः बचे तीन, छः चंगा छत्तीस, छः चौके चौबीस, ये जा रहा है, ये भी हो सकता है आंसर। अच्छा ये आंसर हो जाएगा क्या सर जी? नौ और नौ अट्ठारह और आठ नहीं जाएगा, ये आंसर होगा आपका सी ऑप्शन। अब सी मैंने कैसे दिया आप बता सकते हो? मैंने ऐसे दिया कि भैया चार अंकों की बड़ी से बड़ी देखो, यानी कि इसके पास में कौन है, उसके पास में ये है। अच्छा क्या ये 240 से जा रही है?
हाँ जा रही है, तो सी आंसर आपका हो जाएगा क्योंकि 240 से जा रही है। ठीक है, क्लियर है ना? तो ये अच्छा कंसेप्ट है और आप ऑप्शन से भी इसे कर सकते थे, बट ऑप्शन से नहीं करना हो तब तब आपको ये डिवाइड करना पड़ेगा, के की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, के की वैल्यू निकालनी पड़ेगी 9999 को 240 से डिवाइड करने पर के की वैल्यू निकालकर फिर गुणा करना पड़ेगा, तब जाके आएगा आंसर। क्लियर? अगला करते हैं, चलो आराम से। ये क्वेश्चन काफी पूछा गया है आपके पेपरों में, बच्चे नहीं कर पाते हैं क्योंकि कोई सिखाता नहीं है और ना कोई आपको एक्सप्लेन करता है। हम आपको पूरी चीज करेंगे, आपके सामने ये प्रश्न है, इसे आप ट्राई कर लो एक बार, फिर मैं आपको इसका तरीका बताऊंगा। और कैसा लग रहा है क्वेश्चन करके, मुझे तो पता है अच्छा लगता है आपको, रेगुलर करने वाले हो आप। हाँ, मैसे पे क्या होगा, तो कभी भी अगर आपको इस तरह की पावर आ जाए, एचसीएफ निकाले निकालना पूछेगा हमेशा, तो आपका जो ये पावर होती है ना, जैसे 45 है और 35 है, इसका आप एचसीएफ निकालो पहले। तो 45 और 35 का अगर आप एचसीएफ निकालने बैठ रहे हैं तो मेरे हिसाब से एचसीएफ आ रहा है 5, और 45 और 35 का जब एचसीएफ 5 आ रहा है तो यहाँ हो जाएगा सर 3 की पावर 5 माइनस का 1, 3 की पावर 5 कितना, 243 माइनस का 1, 242, 243 माइनस का 1, 242। हाँ सर पहली बार फॉर्म भर रहा हूँ, कहाँ से भरूँ, कहाँ से अच्छा स्टार्टिंग से करो ना, मेल आपको क्या आता है मलेश, स्टार्टिंग से पढ़ो ना। जब आपको पहली बार पढ़ना है तो आप फाउंडेशन से कवर कर सकते हो। अगर आपको फाउंडेशन नहीं कवर करना, ऐसे धुंधला धुंधला पढ़ना है कि कॉन्सेप्ट आ रहा है नहीं आ रहा है, तो आप फ्री क्लास भी ले सकते हो। प्रैक्टिस उनके लिए जिनको पढ़ा हुआ है। बहुत बहुत सॉर्टेड चीजें हैं, मैंने कुछ भी कमी नहीं छोड़ रखी देखा जाए तो। हाँ कुछ भी कमी नहीं छोड़ रखी, हाँ बस पढ़ाई करना है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखेंगे आप।
एक लॉटरी में इतने परसेंट प्रतिभागियों ने कोई पुरस्कार नहीं जीता, लेकिन 700 प्रतिभागियों ने पुरस्कार जीता। तो इतने परसेंट ने नहीं जीता तो कितने ने जीता? 3.5 परसेंट ने जीता होगा। 3.5 परसेंट किसके बराबर है? 700 के बराबर है। और यहाँ आप 100 परसेंट निकालने बैठे हो तो आप निकाल सकते हो कि भैया बीस हजार प्रतिभागी हैं। 100 परसेंट का मतलब बीस हजार प्रतिभागी हैं। 100 परसेंट का मतलब बीस हजार बीस हजार प्रतिभागी हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, एवरेज का क्वेश्चन है, कंसेप्ट एवरेज का लगेगा। जो भी एक शॉर्टकट मेथड है वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा, हाँ अच्छा समझाऊंगा, समझ में भी आ जाएगा आपको। तो थोड़ा एक बार खुद भी ट्राई करना और फिर मैं जो समझाऊं वो तो देखना ही देखना है। सत्तर संख्याओं का जो औसत है वो बासठ है, पहली बयालीस संख्याओं का साठ है। तो पहली बयालीस संख्याएं, पहली बयालीस संख्याओं का एवरेज जो है वो साठ है, लास्ट की सत्ताईस संख्याओं का जो एवरेज है वो चौंसठ है, और पूरी की पूरी सत्तर संख्याओं का जो एवरेज है वो बासठ है। कोई दिक्कत है क्या? यहां मैं जोड़ रहा हूं तो वही सिक्सटी नाइन हो रहा है, तो जो आपकी फोर्टी थ्री नंबर है वो निकालनी है। कैसे निकालोगे? पहले आप चेक करो कि बासठ से ये कितना कम, दो कम है बयालीस यूनिट्स में। बासठ से ये कितना ज्यादा, दो ज्यादा है सत्ताईस यूनिट में, माइनस एटी फोर प्लस का फिफ्टी फोर, डिफरेंस माइनस का थर्टी, इनका आ रहा है ये। ये माइनस का तीस को कौन बैलेंस करेगा? ये अकेला करेगा, यानी कि आप बासठ तो पहले ही है आपका, अब ये इकलौती संख्या है तो माइनस का तीस को बैलेंस करेगी, प्लस का तीस कर देगी, तो यानी कि जो तैंतालीसवीं संख्या है वो नाइन्टी टू हो जाएगी। सबसे अच्छा तरीका होता है ये, डेविएशन मेथड कहते हैं इसको, ठीक है। हाँ, क्योंकि ये जो माइनस तीस है ये अकलौती संख्या बैलेंस कर देगी इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि संख्याएं x और y के अनुपात में ये है, x z से इतना ज्यादा है तो y z से कितना अधिक होगा।
देखिए x और y का जो अनुपात है वो चार अनुपात पांच है सर, और बोला गया सर x जो है वो z से बीस परसेंट ज्यादा है, z से, यानी कि ये छह है तो ये पांच है, तो y z से कितना अधिक होगा? तो x को बराबर करना पड़ेगा, तो यहाँ हमने तीन से गुणा कर दिया, कर दिया, यहाँ हमने दो से गुणा कर दिया, तो y z से, तो y कितना है पंद्रह और z कितना है दस, तो y z से कितना ज़्यादा है, पाँच ज़्यादा है दस के रेस्पेक्ट में, गुणा सौ, फिफ्टी परसेंट। वाई जेड से कितना अधिक होगा, फिफ्टी परसेंट अधिक होगा। हर किसी का आंसर आ रहा है क्या? बहुत अच्छा कर रहे हो यार, बहुत बढ़िया। ऐसी करना भी है, देखो वो आपको कॉन्फिडेंस भी देगा और मोटिवेशन भी देगा, दोनों चीजें अगर आपको लेनी है तो आप यहां से ले सकते हो। आप कर पा रहे हो? अगला प्रश्न आपके सामने है, ये लीजिए। देखिए भैया, अब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करोगे आप? मेरा ये मानना तो है कि सर कि ये अगर डिवाइड कर दो ना आप, तो डिवाइड करने पर आ जाएगा सर टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर वन अपॉन रूट थ्री, और थीटा की वैल्यू निकल कर आ गई कितनी, थर्टी डिग्री। अब थीटा की अगर थर्टी डिग्री आ गई तो आर निकाल दो भाई, तो आर बराबर कॉस तीस की वैल्यू होती है रूट तीन बटे दो, तो आर की वैल्यू अपने आप ही पता लग गई सर सात, आर की वैल्यू हो गई सात, तो बन गई बात। अब समझ में आ गई यार। चलिए नेक्स्ट करना, कोशिश करना, ट्राई करो। नाइन्थ क्वेश्चन है, कौन से कंसेप्ट पर है ये बताओ, और क्या आंसर आ सकता है आपका ये बताओ।
किसी निश्चित धनराशि पर दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज नौ सौ बारह रुपये और समान समय अवधि के लिए साधारण ब्याज इतना है। ठीक है, ठीक है। तो भाई साधारण ब्याज इतना है, दो साल की बात है, दो साल तो पहले साल का कितना हो जाएगा तीन सौ अस्सी और दूसरे साल का भी तीन सौ अस्सी, सही बात है, ठीक है। अब आप लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूं और आज भी बताऊंगा कि अगर भाई चक्रवृद्धि ब्याज आपका नौ सौ बारह है और सात सौ साठ आपका साधारण ब्याज है तो ब्याज का अंतर क्या होगा? भाई दो साल का अंतर पूछ रहा हूं मैंने, वैसे दो साल के लिए साधारण ब्याज को तो दो भागों में बांट दिया, लेकिन अंतर मैं क्यों पूछ रहा हूं, क्योंकि ब्याज के ऊपर जो ब्याज होता है वही तो डिफरेंस होता है मेन, यही डिफरेंस है जो है ये। तो यहां मैं दो में से जीरो घटाऊंगा दो, ग्यारह में से छह गया तो पांच, एक सौ बावन। तो अब आप मुझे बताइए दर कैसे निकालोगे? तो मैं कहता हूं कि तीन सौ अस्सी का कितना दर रेट एक सौ बावन के बराबर है। उन्नीस से काट दीजिए आप पहले, तो सर जी देखिए जीरो से जीरो काटा, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन, आर बराबर हो गया चालीस परसेंट। तो जिसका भी आंसर चालीस परसेंट आ रहा है, ऐसे क्वेश्चन में तो कभी गलती मत करना। अब अच्छा लगा नहीं लगा पहले थम्स अप करके बताएंगे आप, आपके कमेंट आपकी चीज़ें काफ़ी मायने रखती हैं मेरे लिए। पहली चीज़ तो ये निकल कर आ चुकी है, चीज़ें क्लियर हैं। सर कोई दूसरा तरीका? बिल्कुल है, अपना फॉर्मूला भी लगा सकते हो आप। फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला जिस बच्चे को तुरंत याद है वो तुरंत लगा सकता है। चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर वह बराबर होता है प्रिंसिपल गुणा दर का स्क्वायर बटे सौ। लेकिन इशू क्या है यहाँ पर, प्रिंसिपल फिर निकालना पड़ेगा, तो इसलिए फॉर्मूला हमने नहीं लगाया था। ठीक है, चलिए सर मैं आज आपकी वजह से टीचर बन पाई हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे प्रयास है पीजीटी हिंदी बनने बनने का, इसी कारण बहुत बढ़िया विनीता, कॉन्ग्रेचुलेशन। और ऐसे छुपा रुस्तम बच्चे होते हैं जो निकल जाते हैं और बाद में thanks करते हैं, अच्छा है। चलो अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा कि दिल्ली के सभी अल्फ़ाबेट्स को आ, कितने सार्थक या निरर्थक, मतलब हर तरह के वर्ड बनाए जा सकते हैं पांच अक्षरों से।
पांच अक्षरों से कितने सार्थक और निरर्थक बन सकते हैं? तो दिल्ली में पांच अल्फाबेट हैं, एक दो तीन चार पांच, फाइव फैक्टोरियल से आप इसे अरेंज कर सकते हो, तो डायरेक्टली आपका आंसर 120 हो जाएगा। कोई और चक्कर ही नहीं है। हाँ, कोई चक्कर ही नहीं है और इसके अलावा कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि कोई भी अल्फाबेट रिपीट नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगी आपको। हाँ, पेड कोर्स लवकुश अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, वहां पर जाकर बहुत सिंपल तरीका है, पेड कोर्स पे क्लिक करो, ले लो। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, आराम से करना भैया ना, क्वेश्चन अच्छा है, चॉकलेट्स बंटने वाला क्वेश्चन है। शिक्षक दिवस पर 540 बच्चों में चॉकलेट समानतः बांटी जानी थी। 540 बच्चों में आप चॉकलेट्स बांटने वाले थे, किंतु उस दिन 135 बच्चे एब्सेंट रहे, तो जो बाकी बचे हुए बच्चे हैं उनको दो चॉकलेट ज़्यादा मिली। तो यूं मैं कह सकता हूं क्या, यूं मैं कह सकता हूं कि पहले 540 बच्चे थे और अब 135 बच्चे हमने कम कर दिए, तो कितने बच गए, 405। सही बात है। हाँ, तो बच्चों का रेशो कितना आ रहा है सर जी, आप इसको काट दीजिए, 9 से 6 बार, 9 चौके 36 और 9 पड़म 45 और 15 चौके 60 और 15 तीय 45, चार अनुपात तीन। तो बच्चों की संख्या तो ये है। अच्छा, नंबर ऑफ चॉकलेट्स, जो बच्चे ज्यादा होंगे तो चॉकलेट्स उनको कम मिलेंगी, ऑब्वियस सी बात है। तो नंबर ऑफ चॉकलेट्स की जो अनुपात होगा वो उल्टा हो जाएगा अपने आप ही। तो एक बच्चे को कितनी चॉकलेट मिलने ज्यादा मिलने लग गई, दो एक्स्ट्रा मिलने लग गई। तो पहले कितनी चॉकलेट मिल रही थी, छह चॉकलेट, और बाद में कितनी मिलने लग गई, आठ। तो पहले छह चॉकलेट मिलने वाली थी और जब बाद में जो बच्चे एब्सेंट हुए उसकी वजह से आठ मिलने लग गई। तो पहले ही पूछा गया है कि मूलतः, मूलतः मतलब ओरिजिनली आप कितना डिस्ट्रीब्यूशन लेकर चल रहे थे। ओरिजिनली आप छह चॉकलेट पर स्टूडेंट लेकर चल रहे थे, ठीक है, बस इस तरह का है कॉन्सेप्ट। अगला प्रश्न आपके सामने है।
तीन रूट पाँच हो गया। अब 125 है तो पच्चीस पाँच रूट पाँच हो गया। 125 को क्या लिख सकता हूँ, पाँच रूट पाँच। अब सोलह पंजे अस्सी है तो इसको मैंने लिख दिया चार रूट पाँच और इसको नीचे लिख दिया मैंने छः रूट पाँच। तो ये हो गया भैया अपना कितना, आठ रूट पाँच, और ये हो गया अपना दस रूट पाँच। तो आपका कितना निकल कर आ गया, चार बटे पाँच। अब चार बटे पाँच क्या होगा, रैशनल नंबर है। चार बटे पाँच क्या है, रैशनल नंबर है। चार बटे पाँच क्या है, एक रैशनल नंबर है। आप सॉल्व करने के बाद ही पता लग पाएगा, अदरवाइज आप शक्ल देख के तो इरेशनल बोल के चल सकते हो, लेकिन फायदा नहीं है ना इसमें। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, थोड़ा पढ़िए थोड़ा करिए कि क्या कॉन्सेप्ट आप इसमें अप्लाई करोगे और कैसे कर सकते हो। और उम्मीद करूंगा कि बच्चे सभी सही आंसर दें हमारे। और अच्छा लग रहा है सेशन तो प्लीज लाइक शेयर करते रहें। बहुत मेहनत करवा रहा हूं और बहुत मेहनत करवाऊंगा भी, ये ध्यान रखना। पंद्रह शीट वाली एक पुस्तक की सौ कॉपियां बनाने के लिए छब्बीस रिम कागज की आवश्यकता होती है। कितनी कॉपियां बनानी है? पंद्रह शीट वाली सौ कॉपियां बनानी है अपन को। ठीक है, तो आपकी जो नंबर ऑफ रिम्स हैं, यानी कि काम कितना है, छब्बीस रिम का काम है। अब तेरह शीट वाली साढ़े सात सौ कॉपियां बनाने के लिए कितना रिम कागज आपको चाहिए? तो जो आपको काम निकालना है वो काम नीचे आता है। कई बच्चे इस चीज को समझ ही नहीं पाते तो वो गलत कर देते हैं पेपर में। हम गलत नहीं करने देंगे। देखिए तो सर काटो पच्चीस, वैसे भी कट गया, पंद्रह सौ से साढ़े सात सौ से दो बार, दो से काटा मैंने तेरह बार, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो वन सिक्सटी नाइन रिम हो जाएगा।
169 रिम। क्या हो जाएगा? 169 रिम आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये लीजिए करके बताइए आप। 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही एक 280 मीटर लंबी ट्रेन 12 सेकंड में एक प्लेटफॉर्म को पार करती है। एक आदमी इसी प्लेटफॉर्म को 16 सेकंड में पार करता है। आदमी, आप सोच रहे हो, कहानी बहुत सिंपल है सर। 280 मीटर लंबी ट्रेन है, प्लेटफॉर्म की लेंथ मुझे नहीं पता, 108 किलोमीटर की रफ्तार से चल रही है, इसको पांच बटे अठारह से गुणा करूंगा और 12 सेकंड में पार करवा दूंगा। यहां से मैं जब इसको सॉल्व करता हूं तो लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म निकालता हूं, बारह तिया छत्तीस तीन सौ साठ, और यहां से लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म निकल कर आती है मेरे पास 80, और उसको 16 सेकंड में पार कर देता है आदमी प्लेटफॉर्म को, तो आदमी की स्पीड हो जाएगी 5 मीटर पर सेकंड, खेल खत्म। 5 मीटर पर सेकंड, खेल खत्म। आदमी की स्पीड क्या हो जाएगी? 5 मीटर पर सेकंड, खेल खत्म वाली। अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, करके बताइएगा आपके सामने क्या है।
अब 10 क्रमागत घंटों के दौरान एक रेलगाड़ी की चाल आपको दे रखी है कि भाई ए वन किलोमीटर प्रति घंटा, ए वन किलो ए टू प्रति, मतलब हर घंटे, तो रेलगाड़ी की औसत चाल क्या होगी? अच्छा क्वेश्चन है। मान लीजिए 10 लगातार है, लगातार मतलब लगातार होता है हर घंटे, ये 10 क्रमागत घंटों में, तो ये पहले घंटे, फिर मतलब एक एक घंटे में है ना, कहने का मतलब ये दूरी हो गई, ए थ्री की दूरी हो गई, ए फोर, क्योंकि हर एक घंटे में तय की गई दूरी है, ए फाइव की दूरी हो गई, ए सिक्स की दूरी हो गई, ए सेवन की दूरी हो गई, ए एट की दूरी हो गई, ए नाइन की दूरी हो गई, ए टेन की दूरी हो गई। दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय। तो ऐसा होता है तो क्या होता है, ये 10 घंटे ही तो लोगे, तो this is the arithmetic mean of A one, A two, A three, A four, A five and A six. खेल खत्म है। बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं इस तरह का लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन आपका रेलवे भर भर के पूछता है, आपको भी पता है ये बात। तो ये कैसा दिख रहा है, this is called arithmetic mean. Okay fine. Next question देखिएगा आप लोग कि चतुर्भुज के तीन कोणों का अनुपात चौथा कोण इतना है, तो बताइए चतुर्भुज के सबसे बड़े और दूसरे सबसे छोटे कोण के बीच का अंतर क्या है। एक चतुर्भुज के तीन कोणों का अनुपात दिया हुआ है, चौथा कोण इतना है। अब 360 डिग्री में से 36 को घटा देने पर 324 आ गया। अब 324 डिग्री हो गया। अब 324 डिग्री को किस अनुपात में बांटोगे, इस अनुपात में 13 और 9 22 और 5, 22 और 5 27, 27 बराबर 324, एक बराबर 27 एकम 27, 27 दूनी चौवन, 12 डिग्री। तो इस चतुर्भुज के सबसे बड़े बारह इंटू तेरह, वन फिफ्टी सिक्स डिग्री। और सबसे छोटे खुद छत्तीस है का जो क्या है अंतर एक सौ बीस आ रहा है। अच्छा दूसरे सबसे छोटे, मुआफी चाहते हैं आपसे, तो बारह पंजे साठ, साठ घटाना पड़ेगा, एक सौ छप्पन में से साठ घटाना पड़ेगा, तो नाइन्टी सिक्स आंसर आ जाएगा आपका, डी ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है सर, भर सकते हो रैम, क्या कह रहे हो पता नहीं, अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा बताते रहना यार। हाँ बहुत सही चीजें लेकर आया हूँ और बहुत तरीके से, मैं तो आपको पता है कि भाई Catch the Math तो अपने आप में अपना प्राइम सेगमेंट है ही, माध्य और माध्यिका। देखिए माध्य और माध्यिका का योग कितना होगा, सबसे पहले देखो माध्य, माध्य में कुछ नहीं होता, माध्य का मतलब है योग करके संख्या का डिवाइड कर दो। तो यहाँ हम ये कह रहे हैं दो और छह आठ और आठ सोलह और छह, सोलह और छह अपना हो जाएगा बाईस और बाईस और चार छब्बीस और आठ, छब्बीस और आठ चौंतीस, तीन दो पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, एक सौ चौवालीस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ का भाग दे दो। तो यहाँ हम देखते हैं सर अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस हो जाएगा। ये तो ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो केवल आपके माध्यिका निकली है, सॉरी माध्य निकला है, माध्य, ये तो आपने केवल माध्य निकाला है। अभी आपसे माध्यिका भी तो पूछ रहा हूं मैं, हाँ माध्यिका भी बताओ। माध्यिका क्या होती है, पहले आपको अरेंजमेंट करना पड़ता है असेंडिंग ऑर्डर में, तो पोजीशन देख लेंगे, आठ है ना, तो आठ है तो माध्यिका हो जाएगी चौथा पद और पांचवा पद बटे दो, चौथा पद और पांचवा पद बटे दो, तो चौथा पद बेसिकली वन खत्म, दो और एक दो, आ, क्या कहते हैं तीन, चौथा और पांचवा, सोलह प्लस अट्ठारह बटे दो, सत्रह आ गया। ओ सत्रह कहाँ से आएगा अभी, देखो जल्दबाजी इतनी हो रही है। अब इनका योग पूछा गया है आपसे, पैंतीस आंसर आएगा भाई, मजा आ गया। अच्छा तरीका है, दोनों चीजें आपको आनी चाहिए भैया, पेपर में बहुत काम आती हैं, ये आप भी जानते हो, ये मैं भी जानता हूँ, ना तुमसे कुछ छुपा है ना हमसे कुछ छुपा है, बस चीजें सीखते रहो, मजे से पढ़ते रहो। दोनों तरफ सेगमेंट चल रहे हैं, सुबह टॉपिक वाइज करा रहा हूँ, यहाँ मिक्स प्रैक्टिस चल गई है, कोई दिक्कत आने दूंगा नहीं आपको मैं, अगर आप खुद जब तक दिक्कत ना चाहें। हाँ ये जो है हिस्सा, ये साइंस का हिस्सा है, ये है आपका मैथ, ये आपका है इंग्लिश, और ये आपका है हिस्ट्री, और उनकी आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है। क्या दे रखी है भैया? फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है। क्या दे रखा है? फ्रीक्वेंसी कहते हैं इसको, है ना, बारंबारता बोलते हैं, ठीक है। तो पाई चार्ट में आपको मैथ का केंद्रीय कोण क्या होगा? मैथ्स, मैथ्स आपका 25 है, 25 है। टोटल कितना है? टोटल आपको डिग्री में निकालना है तो टोटल कितना है? आठ और पाँच तेरह और सात बीस, चार और दो छह और दो आठ और दो दस, सौ। तो पच्चीस बटे सौ और थ्री सिक्सटी डिग्री, तो आपका 90 डिग्री जो आ रहा है ना वो आपका एंगल है, क्योंकि हमेशा टोटल के रेस्पेक्ट में आपको बात करना है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट अगला करेंगे एक बार कि sir what is the value of this, क्या होगा? देखिए ये 9 की पावर 5 है तो इसको हम लिख सकते हैं 3 की पावर 10, 3 की पावर माइनस का 4, अब 3 की पावर 3 है तो 3 3 9, तो ये हो गया सर 19 में से 4 चले गए तो कितना हो जाएगा 15, तो 3 रेस टू पावर 15 आ गया। नेक्स्ट, आ आपका फेवरेट, आपका फेवरेट यही तो आता है पेपर में, और कहां से आते हैं क्वेश्चन, यही तो मेन चीज है। अब 5.26 को आप आवर, मिनट और सेकंड में बदल दो। देखिए 5.26 आवर को आप ऐसे बदल दो तो यहां निकल के आया भैया कितना, 5 घंटे।
अब पॉइंट छब्बीस घंटे को मिनट में बदलने के लिए साठ का गुणा किया, छह छंगा छत्तीस, छह दूनी बारह और तीन पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ दो छोड़कर लगा दिया तो पाँच घंटे, अब ये जो है वो मिनट में है, पंद्रह मिनट, और इस पॉइंट साठ को फिर से सेकंड में बदलना है तो साठ का गुणा कर दो तो छत्तीस सेकंड। तो ये इसकी एच एम एस पद्धति हो गई, पांच घंटे पंद्रह मिनट छत्तीस सेकंड। मिनट को ये पॉइंट में आया पांच पॉइंट छब्बीस, तो ये घंटे में था, इसको मिनट में बदला। अब मिनट में बदलने का पंद्रह मिनट ले लिया तो ये पॉइंट छह मिनट में है, तो इसको सेकंड में बदल दिया साठ से गुणा करके। मजा आ गया भाई। अगला अगला क्वेश्चन करो आराम से, तसल्ली से, हौले हौले। एक सिम कंपनी ए को कॉल रेट हर चार सेकंड के लिए एक पैसा है। एक अन्य सिम कंपनी है उसमें प्रति पैंतालीस पैसा एक मिनट का है ना, एक प्रति मिनट पैंतालीस पैसा है। एक व्यक्ति ने सिम ए से 560 सेकंड और सिम बी से 720 सेकंड, तो टोटल कितना खर्चा हो गया? ये अच्छा क्वेश्चन है, ये एकक नियम से आता है। देखो एक क्वेश्चन जरूर आता है इस पे। चार सेकंड मतलब एक पैसा, चार सेकंड एक पैसा। 560 के लिए क्या करना पड़ेगा? 560 सेकंड 140 से गुणा कर दो, यानी कि 140 पैसा यहाँ हो गया भैया ना, खत्म काम। और एक मिनट यानी कि 60 सेकंड में 45 पैसे का लग रहा है लोड। 720 के लिए 12 से गुणा कर दो, 540, तो टोटल आ गया 540 और 140, 680, 680 पैसे। मजा आ गया, हाँ, क्लियर है? अच्छा लग रहा है ना? अरे बोल दो, अगला करके दिखाओ, चलो अगला करो।
देखिए टाइप वन जो श्रमिक है और टाइप टू जो श्रमिक है वो ढाई गुना कुशल है, तो टाइप वन टाइप टू तो ढाई गुना है, तो ढाई गुना है तो ये हो गया पाँच अनुपात दो। ये इनकी एफिशिएंसी दिख रही है आपको। टाइप वन के बारह श्रमिक किसी काम को दस दिन में करते हैं और उसी काम को एक के चार, टाइप एक के चार और ओ ठीक है ठीक है, बारह श्रमिक, बारह श्रमिक टाइप वन वाले, तो इनकी एफिशिएंसी हो गई साठ और दस दिन में कर रहे हैं यानी कि छह सौ आपका काम हो गया। ठीक है, कौन कौन काम करवा रहे हो? टाइप ए के चार और टाइप दो के चौदह, तो चार पंजे बीस और चौदह दूनी अट्ठाईस, तो टोटल आ गया फोर्टी एट। तो भैया देखिए अब कहानी खत्म, बारह चौके अड़तालीस, बारह पंजे साठ, और ये आंसर आना चाहिए आपका। टाइप टू के चौदह है ना, तो अट्ठाईस और ये चार बीस, तो बारह चौके अड़तालीस और बारह पंजे साठ, साढ़े बारह आ रहा है मेरा तो यार, हैं, और तुम्हारा सही आ रहा है। जे का बवाल है भैया। अच्छा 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 अच्छा, टाइपिंग की गलत है, हमारी कोई गलती नहीं है, है ना। चार type one and fifteen type two, तो यहाँ पंद्रह आएगा ना, यहाँ पंद्रह कर लो, पंद्रह श्रमिक ले लो यार। इंग्लिश मीडियम वालों के सही है आंसर, इतना रहे हो तुम्हें, ये लो बारह आंसर, बारह हो गया, बारह सही कर लेना है ना, हिंदी में गड़बड़ है, बाकी ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूँ। एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई दे रखी है, उसका क्षेत्रफल बता दो। चलो भाई लाइक शेयर करते रहना। छह बजे सीटीआर होगा और रात को दस बजे सीटीएस।
अब एक समबाहु त्रिभुज की जो ऊंचाई है वो ये है, ऊंचाई बराबर कितना होता है, root three A by two, ये आपका थ्री रूट थ्री के बराबर है और आपका जो ए है वो छः हो गया। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, root three A square by four, root three A square यानी कि छत्तीस बटे चार, नाइन रूट थ्री आंसर है, nine root three. Clear, okay very good. अगला क्वेश्चन देखिए, खटाक से करिए क्वेश्चन को। अब दी गई आकृति में आर ओ क्यू वृत्त का व्यास है, ये दिख रहा है व्यास, हाँ दिख रहा है। P O P O R, P O R आपका वन थर्टी है, पी ओ आर अच्छा ये वन थर्टी है तो ये अपने आप फिफ्टी हो जाएगा, ये नाइन्टी डिग्री है आपका, तो नौ और पाँच एक हो गया चौदह और ये हो गया भैया चालीस, ठीक है। तो Q P O, Q P O पूछा गया, चालीस हो गया, ये तो हर कोई कर सकता था आसानी से। सर एक्सप्रेस बैच का topic C T M topic same होना चाहिए बेटा, सीटीएम मिक्स प्रैक्टिस है, बिल्कुल ही गधाई वाली बातें कर रहे होगे क्या, हैं, बिल्कुल ही गधाई वाली बातें कर रहे हो यार, ये तो मिक्स प्रैक्टिस चलती है यहाँ पर, पेपर चलता है सीटीएम में तो एक्सपेक्टेड पेपर चलते रहते हैं लगातार, वहां टॉपिक वाइज कवर करवाएंगे, फाउंडेशन में बेसिक कवर हो रहा है, हर जगह चीज फिक्स है अपनी। हाँ अगला प्रश्न करिए। अब इतने में बेचकर इतने का लाभ अर्जित कर लिया, अब इतने में बेचा है ना, यानी कि ये विक्रय मूल्य है, यानी कि 130 परसेंट बराबर six one one zero, zero से जीरो काटा, एक परसेंट की वैल्यू तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौके बावन, तेरह सत्ते इक्यानवे, आंसर आ गया सैंतालीस सौ हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो फोर्टी सेवन हंड्रेड उसकी लागत कीमत हो जाएगी। सेशन कैसा लगा आप कृपया करके बताइए कमेंट करके कि सर इतने नंबर मेरे आ गए, और हर कोई बच्चा डेली जो नंबर आएंगे वो कमेंट में लिखेगा, और डेली जो क्वेश्चन बन जाए तो ठीक है, नहीं बनेंगे तो उन्हें रिवीजन करेगा, ये उसका काम है। हाँ मुश्किल लगता है बट काम आसान हो जाएगा अगर आप मेहनत कर लोगे साथ में, तो सिलेक्शन दिलवा दूंगा, ये मेरी आपसे वादा है, ठीक है। चलिए आपके लिए मैथ की रणनीति बता रखी है, अगर आप फ्री क्लासेस लेना चाह रहे हो तो एक्सप्रेस बैच में मैं टॉपिक वाइज आपको प्रैक्टिस भी करा रहा हूं और हल्की फुल्की थ्योरी भी पढ़ा रहा हूं।
तो परसेंटेज का कल पार्ट टू होगा, कल अगला है। शॉर्ट वीडियो के ऊपर जो भी टॉपिक आप चाहते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में कर दें, शॉर्ट वीडियो भी आपको एक टाइम पर मैं आपको शुरू कर दूंगा, ठीक है। चलिए, टेस्ट सीरीज के लिए आप railway railway सेक्शन में हमारी एप्लीकेशन है क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, वहां टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, ऑफर आपका चल रहा है, ठीक है। चलिए, अगर आप एक्सप्रेस बैच में ये फ्री क्लासेस लेना चाहते हैं तो सुबह नौ बजे साइंस की, दस बजे आकाश सर की रीजनिंग और ग्यारह बजे साहिल एक्सप्रेस आपको स्टेशन पर मिल जाएगी और आपको लेकर चलेगी। ये एक्सप्रेस बैच की नई रणनीति, नया टाइम टेबल है। साथ के साथ आपकी जो प्रैक्टिस चल रही है, CTM तीन बजे होगा, सीटीआर छह बजे, अभी छह बजे सीटीआर है और रात को सीटीएस चलेगा, कैच द साइंस. CTM हो चुका है भैया। आपकी जो पीडीएफ मिलेगी math by Sahil sir Telegram channel और quick tricks by Sahil sir Telegram channel पर मिलने वाली है आपको पीडीएफ। करंट अफेयर की सुबह छह बजे क्लास होगी, उसकी पीडीएफ आपको शाम को एप्लीकेशन पर मिल जाया करेगी quick tricks by Sahil sir पर, ठीक है। अब आपको साथ के साथ किसी भी एग्जाम या टेक्नीशियन या ALP की तैयारी करनी है तो आप लोगों के लिए ऑफर चालू है, आज आज के लिए ऑफर चल रहा है। जो भी बच्चा हमारे साथ जुड़ना चाहता है हमारी एप्लीकेशन पर, तो वो हमारे इस ऑफर का फायदा उठा ले। आरआरबी बैच में सारे railway के एग्जाम की तैयारी हो जाएगी, अपनी एप्लीकेशन पर जुड़कर आप सारे railway के एग्जाम की तैयारी कर सकते हो quick tricks by Sahil sir application पर। सबसे बेहतरीन तैयारी आपको करने को मिलेगी, सबसे बेहतरीन। चलिए, आपको अगर मैथ का फाउंडेशन बैच लेना है तो वो आज आज आपकी जो मनपसंद प्राइस है उसमें मिल रहा है फाइव डबल नाइन में, केवल आज आज के लिए। तो आप सेलिब्रेट कर सकते हो अगर चाहो तो। उसके बाद ये प्राइस बढ़ जाएगी आज रात के बाद। तो अपनी application quick tricks by Sahil sir application पर आप अपने मैथ फाउंडेशन बैच से भी जुड़ सकते हो। जहां हो गया है जितना वो रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा, जो चल रहा है वो लाइव मिलेगा। एक साल की वैलिडिटी है आज से, पीडीएफ नोट सब कुछ मिलने वाले हैं, ठीक है। साइंस का भी, रीजनिंग का भी, सबके फाउंडेशन है, जीके का भी है। तो आप क्या करोगे, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके पेड कोर्स के अंदर जाना, उसके बाद आपको मैथ का लेना है तो मैथ का ले लो, रीजनिंग का लेना है रीजनिंग का, साइंस का लेना है साइंस का, जीके का लेना है जीके का, सारे लेने हैं तो आरआरबी ले लेना, सस्ता मिल जाएगा, है ना। तो बस कूपन लगा लेना, ऊपर कूपन मिला हुआ है, क्लिक करके डिस्काउंट मिल जाएगा आपको, ठीक है भैया। ये अपना quick tricks by Sahil sir application है, डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से सारे कोर्सेज के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अगले दिन जो क्लास होगी उसमें हम आपसे मिलेंगे कल सुबह और बढ़िया तरीके से चीज़ें सिखाएंगे आपको, और भी अच्छी अच्छी चीज़ें सीखेंगे। कल परसेंटेज के आगे होमवर्क करेंगे और फिर अगला टाइप पढ़ेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और उम्मीद करता हूं कि आपको मजा आया हो। कैसा लगा सेशन कमेंट करके बताइए। Bye bye.